Hello friends, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Ramfire&safetyonlineclasses में। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है safety net सिस्टम। आज यानी ये टॉपिक है फायर प्रिवेंशन पार्ट का। जब हम work from, work, at height पे जब हम काम कर रहे होते हैं तो वहाँ पर हमें फायर प्रिवें-, फॉल प्रिवेंशन को कम करने के लिए या फॉल प्रिवेंशन को और कम करने के लिए, फॉल को प्रिवेंट करने के लिए या फॉल प्रिवेंशन को बेहतर बनाने के लिए हम safety net सिस्टम का यूज़ करते हैं। safety net क्या है? ये पीपल को, डिवाइसेस को, मशीनरी को ऊंचाई से गिरने से बचाता है। यहाँ पर जो, अ, safety net है ये दो तरीके की डिवाइस से, दो तरीके के मटेरियल से बना होता है। अगर मैं मटेरियल वाइज करूँ तो ये दो टाइप का होता है। एक होता है एस डी पी ई और एक होता है वायर। एस डी पी ई होता है हाई डेंसिटी पॉलीथिलीन, यानी हाई डेंसिटी पॉलीथिलीन का बना होता है, जो आप ग्रीन कलर का देखते हैं इसको हाई डेंसिटी पॉलीथिलीन मटेरियल कहते हैं। दूसरा आता है जो होता है वो वायर का होता है। वायर का क्या होता है, वायर में आप जैसे कि सॉइल इरोजन को रोकना है कोलैप्स करने से या फिर उसको करना है, और ये वर्टिकली और हॉरिजॉन्टली दोनों लगाए जाते हैं। safety net सिस्टम में एक होता है मैश साइज, यानी मैश की हम बात करें जो उसका खाना होता है, चौखाना जो टाइप का आपको दिखता है उसको मैश कहते हैं। तो इसका इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि 150 एम एम से ज़्यादा का मैश साइज नहीं होना चाहिए। बाकी जैसे safety net का साइज होता है वैसे वायर रोप होता है। वायर रोप की जो अगर मैं या मैश रोप की जो मैं बात करूँ, जो मैश रोप होता है वो 4 एम एम का होता है। अगर 2 एम एम का है तो उसके डबल कॉर्ड को यूज़ करते हैं, बाकी 4 एम एम का इसमें रोप यूज़ किया जाता है। मैश साइज मैक्सिमम 150 एम एम हो सकता है। जब हम कभी भी, अ, कहीं पर safety net को इंस्टॉल करते हैं तो वहाँ पर टेस्ट होता है जिसको हम कहते हैं ड्रॉप टेस्ट। जो ड्रॉप टेस्ट होता है ये 180 केजी वेट का किया जाता है, यानी 28 से 32 इंच डायामीटर का, 28 से 32 इंच डायामीटर का 180 केजी के जो पाउंड का बैग जो है सैंड का, उसको फेंका जाता है। यानी उसकी जो ऊंचाई है वो 42 इंच से कम नहीं होनी चाहिए या उससे ज़्यादा होनी चाहिए। वहाँ से फेंका जाता है और उसका टेस्ट किया जाता है। दूसरा जो ये टेस्ट है safety net का, safety net का टेस्ट हमेशा इंस्टॉलेशन के बाद और यूज़ करने से पहले, यानी हमने safety net इंस्टॉल कर लिया है उसके बाद इसका टेस्ट किया जाता है। और ये टेस्ट किसी कॉम्पिटेंट पर्सन के द्वारा, एक ट्रेंड पर्सन के द्वारा किया जाना चाहिए, जो भले या जो इंस्टॉल करने के बारे में, जो safety net के बारे में अच्छे तरीके से जानता हो। और ये टेस्ट ड्रॉप टेस्ट के साथ साथ उसका फिजिकली टेस्ट भी होता है कि वो कटा फटा तो नहीं है, या उसमें किसी तरीके के क्रैश तो नहीं है, या उसमें किसी तरीके का पेंट, कोई भी ऐसे केमिकल तो नहीं लगे हैं जो उसको ख़राब कर सकता है। ये बेसिक चीज़ें भी हम उसमें चेक करते हैं। दूसरा यहाँ पर आता है कि जो कितनी ऊंचाई पर लगता है, तो हमने अभी बताया कि जो safety net है ये 6 मीटर से ज़्यादा, यानी जो आपका वर्किंग प्लेटफॉर्म है जहाँ पे आपके एम्प्लॉयज़ काम कर रहे हैं उससे 6 मीटर से ज़्यादा, यानी फॉल हाइट जो है वो 6 मीटर से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। 5 हो सकती है, 4 हो सकती है, लेकिन 6 की 7 नहीं हो सकती है। दूसरा, जहाँ पर ये जो safety net जो लगता है, जो यूज़ होता है, ये कम से कम 2 मीटर की दूरी पर, यानी जो प्लेटफॉर्म की आपकी चौड़ाई है उससे 2 मीटर ज़्यादा। वैसे तो इसकी कैलकुलेशन होती है, लेकिन यहाँ पर हमें बेसिक ध्यान रखना है कि कम से कम 2 मीटर दूर होना चाहिए, क्योंकि कोई भी व्यक्ति जब ऊंचाई से गिरता है तो वो थोड़ी दूरी की तरफ भागता है या बाहर की ओर भागता है।
इसीलिए हमें कम से कम दो मीटर की दूरी यहाँ पर ध्यान में रखनी चाहिए। ड्रॉप टेस्ट कोई भी टेस्ट होता है, इसमें हम कभी भी कोशिश करना चाहिए कि ड्रॉप टेस्ट को एक कॉम्पिटेंट पर्सन के देख रेख में ही करें। दूसरा यहाँ पर आता है जो safety net है, safety net का यूज़ जो होता है वो फॉल प्रिवेंशन के लिए है, यानी जब हमारा फॉल प्रोटेक्शन फेल हो जाता है। और ड्रॉप टेस्ट एक ऐसी मतलब अगर किन किन सिचुएशन में करते हैं, क्या हम सिर्फ इंस्टॉलेशन से बाद या यूज़ के करने से पहले ही करते हैं, या ड्रॉप टेस्ट हमें कब कब करना होता है। तो ड्रॉप टेस्ट इंस्टॉलेशन के बाद भी होता है। ड्रॉप टेस्ट किसी भी फॉल प्रोटेक्शन सिस्टम के फेल हो जाने पर या कभी भी रिलोकेट करने पर या फिर कोई मेजर रिपेयर हो या फिर सिक्स मंथ के इंटरवेल पर, यानी एक स्थान से दूसरे स्थान पर हम safety net को लेके जा रहे हैं, या हमारे safety net पे कोई व्यक्ति एक्सीडेंट का शिकार हुआ है, या कोई वहाँ पर चीज़ें टकराई हैं, या कुछ भी चेंजेस आपको देखने को, अनवांटेड चेंजेस देखने को मिले हैं, या फिर सिक्स मंथ के इंटरवेल पे, या फिर आपने safety net को रिपेयर किया है, किसी भी खराबी आई हो और उसको रिपेयर कराया हो, प्रोटेक्शन सिस्टम के उसमें किया गया हो, तो यहाँ पर जो ड्रॉप टेस्ट है वो इन, इन केसेस में हमें क्या किया जाता है, कौन कौन है प्रोटेक्शन सिस्टम के यूज़ करते हैं तब वेन एवर रिलोकेटेड, जब रिलोकेट किया जाता है, जब मेजर रिपेयर की जाती हो, या फिर सिक्स मंथ के इंटरवेल पर हम क्या करते हैं, इसका टेस्ट करते हैं। और इस टेस्ट का नाम क्या होता है, ड्रॉप टेस्ट होता है। मटेरियल कौन कौन सा, एस डी पी और वायर रोप, चार एम एम उसका डाया होता है रोप का, चाहे वो <clears throat> मैस का जो है वो मैस 150 एम एम से ज़्यादा की उसकी साइज़ नहीं हो सकती है। जैसा अगर हम मान लीजिए दो एम एम का यूज़ कर रहे हैं रोप, तो हमें दो दो एम एम की डबल डबल कॉर्ड यूज़ करनी होती हैं। ड्रॉप टेस्ट में यहाँ पर safety net के बारे में हम और जानेंगे। safety net क्या होता है कि जब हमारा फॉल प्रोटेक्शन, यानी जो हमने मिड रेल दी है, टॉप रेल दी है, गार्ड रेल दी है, जो हमने फॉल प्रोटेक्शन सिस्टम दिया है, जब वो फेल हो जाता है या fall protection system completely work नहीं कर पाता है किसी वजह से, तब व्यक्ति क्या करता है, फॉल करता है। अब जब जितनी जि-, कहा जाता है कि जितनी ऊंचाई से व्यक्ति गिरेगा, जितनी ऊंचाई बढ़ेगी, उतना ही उसकी इंजरी के चांसेस बढ़ते जाएंगे, इंजरी का जो रेशियो है वो और ज़्यादा बढ़ता जाएगा। तो उसको कम करने के लिए हम क्या लगाते हैं, safety net.